नमस्कार दोस्तों, मैं मास्टर विनोद हाजिर हूँ एक नए टॉपिक के साथ। साथियों, आज हम मुगल काल के बारे में पढ़ेंगे। साथियों, ये फर्स्ट ग्रेड से लेकर के नीचे तक की सभी परीक्षाओं में पूछा जाता है। साथियों, एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, आप इसे थोड़ा ध्यान से देखेंगे और समझेंगे। तो साथियों, आज हम आपको इस मुगल काल के बारे में और वो भी विद ट्रिक बताएंगे। साथियों, ट्रिक के माध्यम से कैसे इनके युद्ध युद्धों को हम ध्यान रखेंगे। और साथियों, इतना महत्वपूर्ण टॉपिक है साथियों, हर परीक्षा में इससे प्रश्न पूछा जाता है। साथियों देखिए, मुगल काल। साथियों, ये मुगल काल है, इसमें जो सबसे पहला जो शासक है वो माना जाता है साथियों बाबर। कौन माना जाता है साथियों? बाबर। देखिए साथियों, बाबर, अगर इनके जन्म के बारे में एक प्रश्न आया कई बार कि इनका जन्म कब हुआ था, कि साथियों चौदह फर चौदह फरवरी और चौदह सौ तिरासी को, चौदह फरवरी चौदह सौ तिरासी को इनका जन्म मध्य एशिया के एक फरगना गांव में हुआ था साथियों। देखिए साथियों, इन्हें भारत में किसने इनवाइट किया था युद्ध करने के लिए? साथियों, इनको इनवाइट किया था दौलत खान लोधी। साथियों, आपको पता होगा कि इब्राहिम जो लोधी था वो दिल्ली पर राज करता था। जो दिल्ली पर राज करने वाले इब्राहिम लोधी का चाचा था उसका नाम था दौलत खान लोधी, पंजाब का गवर्नर था। इसने और राणा सांगा ने इन्हें युद्ध के लिए आमंत्रित किया था साथियों, और इनके लिए ये साबित हो गया आ बैल मुझे मार, और आखिरकार इनको परास्त किया बाबर ने और इस पर अपना सत्ता कब्जा हासिल कर लिया था साथियों। देखिए आगे, देखिए साथियों, 21 अप्रैल 1526 को, 21 अप्रैल 1526 को बाबर व इब्राहिम लोधी के मध्य पानीपत का युद्ध लड़ा गया था। साथियों, पेपर में आता है पानीपत का युद्ध कब हुआ था, 21 अप्रैल 1526 को साथियों। और इसमें सबसे पहले इन्होंने एक पद्धति इस्तेमाल की थी, उसका नाम था साथियों तुलुगमा। कौन सी थी साथियों? तुलुगमा। साथियों, तुलुगमा पद्धति है, इसका मतलब था कि इन्होंने तुलुगमा पद्धति के माध्यम से गोले बारूद आदि इस्तेमाल किए थे साथियों। देखिए इसमें नीचे लिखा भी है कि तुलुगमा पद्धति, इसमें तुलुगमा पद्धति है, इसमें गोले बारूद दागने की एक बहुत महत्वपूर्ण पद्धति थी अपनाई और इन्होंने सारे शासकों को धाराशायी कर दिया था साथियों। देखिए आगे देखेंगे साथियों, इस युद्ध के दौरान जो तोप खाने चलाने वाले थे, इस युद्ध के दौरान जो बाबर के समय में तोपची थे वो कौन थे? साथियों, बहुत बार प्रश्न आता है, अगर आप फर्स्ट ग्रेड की बात करते हो तो साथियों यही प्रश्न आते हैं इनके कल्चर से, ये नहीं आता है बाबर ने क्या किया। साथियों, उस्ताद और उस्ताद अली और मुस्तफ़ा, ये इनके क्या थे साथियों? तोपची थे। यानी उस्ताद अली और मुस्तफ़ा इनके तोपची थे साथियों, जो तोप चलाने का काम करते थे। साथियों, बाबर के द्वारा 16 फरवरी, देखिए साथियों, बाबर द्वारा 16 फरवरी 1527 को बयाना का युद्ध किया गया था। कहाँ का था साथियों? बयाना का। ये राजस्थान के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि साथियों इसमें राणा सांगा को विजय प्राप्त हुई थी। किसको विजय प्राप्त हुई साथियों? राणा सांगा को विजय प्राप्त हुई थी। ठीक इसके एक माह बाद एक नया युद्ध करता साथियों, वो बहुत महत्वपूर्ण युद्ध माना जाता है, एक ऐसा युद्ध माना जाता है जिस युद्ध के बाद भारत में मुगलों की नींव रखी गई थी। देखिए साथियों, आगे दे रखा है राणा सांगा व राणा सांगा व बाबर के मध्य सत्रह मार्च पंद्रह सत्ताईस को। साथियों इसकी एग्जिट डेट है सत्रह मार्च पंद्रह सत्ताईस को। खानवा नाम का कोई स्थान था साथियों जो भरतपुर के रूपबास तहसील में आता है। साथियों बहुत गहराई से पूछते हैं इस प्रश्न को कि ये युद्ध कहाँ हुआ था, तो ये रूपबास की खानवा तहसील यानी खानवा के रूपबास तहसील के भरतपुर डिस्ट्रिक्ट में हुआ था साथियों ये युद्ध। इस युद्ध के बाद पूर्ण रूपेण मुगलों की सत्ता भारत में काबजा ले गई थी साथियों। देखिए आगे देखिए साथियों, ये कह रहा है इस युद्ध के दौरान राणा सांगा द्वारा कौन से युद्ध में, कौन से युद्ध की बात कर रहे हैं साथियों, हम बात कर रहे हैं खानवा के युद्ध की। इसमें राणा सांगा ने साथियों परवन पाती यानी पत्र व्यवहार किया था साथियों। पूरे भारत में हिंदुओं को इन्होंने पत्र लिखा था कि जो हिंदू हमें चाहते हैं वो इस मुगल बादशाह के विपक्ष में आके हमसे हमारे साथ दें, और ये जो ये हमारे साथ देगा वो हमारा भाई है, जो हमारे साथ नहीं देगा वो मुसलमानों के साथ में। साथियों इस युद्ध में आपको बता दूं साथियों, बाबर ने एक नारा दिया था साथियों, जिहाद। जिहाद का साथियों अर्थ होता है धर्म युद्ध। उन्होंने कहा था ए मुस्लिमों ये युद्ध नहीं है, धर्म युद्ध है। साथियों आपको पता होगा मुसलमानों ने इनका साथ देने से इनकार कर दिया था, क्योंकि क्योंकि साथियों ये एक नशील नशीला पदार्थ इस्तेमाल किया करता था, शराब के नशे में रहता था साथियों। तो इन्होंने मुस्लिमों ने कहा इनसे कि हम आपका साथ नहीं देंगे साथियों। तब इन्होंने एक नारा दिया था साथियों, ये मेरा अकेला का युद्ध नहीं है, ये जिहाद है, ये धर्म युद्ध है साथियों। तो इसे देखते हुए सभी मुसलमान एकत्रित हो गए साथियों। देखिए आगे हुआ क्या, इस युद्ध में इन्होंने तुलुगमा पद्धति का इस्तेमाल किया और सभी के सभी जो हिंदू थे इसमें धाराशायी हो गए साथियों। आपको पता होगा हसन खां मेवाती का नाम सुना होगा आपने साथियों, वो भी इसी में शहीद हुआ था। लेकिन हसन खां मेवाती ने साथियों बाबर का साथ दिया था, सॉरी इसका साथ दिया था, राणा सांगा का साथ दिया था साथियों। और राणा सांगा का जो ज्येष्ठ पुत्र था साथियों आपको पता होगा भोजराज, क्या नाम था साथियों? भोजराज था राणा सांगा के ज्येष्ठ पुत्र का नाम भोजराज। साथियों इसकी मृत्यु इसी युद्ध में हुई थी। आपको पता होगा साथियों जो भोजराज था वो मीरा के पति माने जाते हैं साथियों। आपने सुना होगा मीराबाई का नाम, मीराबाई के पति का नाम भोजराज। ये पिछली बार रीट में भी आया हुआ प्रश्न साथियों, बार बार रिपीट होता साथियों प्रश्न, देख लेना। देखिए साथियों इस युद्ध के बाद, इस युद्ध के बाद बाबर ने एक उपाधि धारण की थी, उसका नाम था गाजी। साथियों इसकी फुल फॉर्म अगर पूछें आप, गाजी माने होता क्या है साथियों, उन्होंने कहा था कि मैंने आज हिंदुओं का वध कर दिया है। क्या कर दिया साथियों? हिंदुओं का यानी काफिरों का वध कर दिया है, सो मैंने उपाधि धारण की थी साथियों। देखिए इसमें लिख रहा है साफ स्पष्ट कि बाबर ने, बाबर ने इस युद्ध के बाद गाजी की उपाधि धारण की, यानी काफिलों का वध करने के कारण या हिंदुओं का वध करने के कारण इन्हें ये उपाधि दी गई थी साथियों। देखिए साथियों 1528 को एक युद्ध होता है। आपको पता होगा साथियों कि जो राणा सांगा था उसको वो बेहोश हो गया था, बेसुध हो गया था इस युद्ध में, और साथियों उनको जहर दे दिया गया कलापी में। तो उनके जो सामंत थे साथियों उन्होंने फिर ये युद्ध किया था। तो साथियों आपको पता होगा 1528 में एक युद्ध हुआ था जो मेदिनी राय जो मारवाड़ के शासक थे वो, और ये युद्ध चंदेरी के युद्ध से के नाम से पहचाना गया, जो चित्तौड़गढ़ में हुआ था साथियों, और इसमें भी बाबर की विजय हुई थी साथियों। 6 मई पंद्रह को महमूद लोदी व नुसरत खां की सेना को घाघरा के युद्ध में, साथियों किस युद्ध में? घाघरा के युद्ध में धाराशाही कर दिया था, यानी उनकी दोनों की संयुक्त सेना को पराजित कर दिया था। साथियों इन युद्धों को आप एक साथ लिख लेना साथियों, बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको इनको एक साथ ही बता दूंगा। देखिए एक प्रश्न आता है साथियों कि बाबर ने बाबर ने मुसलमानों को कौन से कर से मुक्त कर दिया था साथियों? तमगा कर। कौन सा कर था साथियों? तमगा कर। इस कर से बाबर ने मुसलमानों को मुक्त कर दिया था साथियों। ये तमगा कर मुसलमानों से लिया जाता था साथियों। आपको पता ना हो तो ये खत पर लिया जाने वाला एक बहुत इंपॉर्टेंट कर था साथियों, जो इसे समाप्त कर दिया था साथियों। उनकी नीति के कारण या बाबर एक बहुत बड़े दानी होने के कारण उन्हें भारतीय इतिहास में कलंदर के नाम से जाना जाता है साथियों। किसके नाम से जाना जाता है? कलंदर के नाम से जाना जाता है साथियों। देखिए इनके द्वारा कुछ कविताएं लिखी गईं। किसके द्वारा? बाबर के द्वारा, जिन्हें मुबैयाई कहा गया था साथियों। क्या कहा गया था साथियों? मुबैयाई कहा गया था साथियों। देखिए और बाबर द्वारा अपनी आत्मकथा, देखिए साथियों बाबर द्वारा अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी कौन सी भाषा में लिखी गई साथियों? बार बार प्रश्न आता है तो तुर्की भाषा में लिखी गई थी साथियों। कौन सी भाषा में? देखिए साथियों तुर्की भाषा में लिखी थी ये, ये लिखो तुर्की भाषा में। देखिए साथियों बाबर की मृत्यु 1530 को हुई थी। आप लोगों को पता होगा साथियों बाबर की मृत्यु 1530 को हुई थी। पहले इन्हें आगरा के आराम बाग में, आगरा आगरा के आराम बाग में इन्हें दफनाया गया था साथियों। लेकिन इन्होंने पहले अपने बेटों से, बच्चों से कहा था कि देखिए मुझे मेरी सरजमी पर काबुल में दफनाना। तो साथियों इनको इसके बाद काबुल में दफनाया गया था। तो साथियों वह एकमात्र मुगल बादशाह जिसका दो बार अंतिम संस्कार हुआ था, वह एकमात्र मुगल बादशाह साथियों बाबर था। इन्हें कहाँ दफनाया गया था साथियों? काबुल में दफनाया गया था। पहले आगरा में, फिर इन्हें कई अनुसार काबुल में दफनाया गया था साथियों। देखिए इसमें लिखा है नीचे मैंने, इनका मकबरा काबुल में है। साथियों बार बार आता है, सभी लोगों के बारे में आपको जानकारी होगी, बाबर के बारे में जानकारी नहीं होगी कि बाबर का मकबरा कहाँ है। तो साथियों कहाँ है? काबुल में। किसने बनवाया था? हुमायूं के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था साथियों। आगे देखिए मैंने इसमें लिखे हैं कि बाबर द्वारा जो युद्ध लड़े गए हैं, पीछे जो लिखे हैं, इनकी मैंने एक ट्रिक बनाई है, शानदार देसी ट्रिक है साथियों। देखिए ये ट्रिक है, खाना खाना खा पानी पी चल घर, खाना खा पानी पी चल घर, खाना खा पानी पी चल घर। तो साथियों खानवा का देखिए खाना खा पानी पी, देखिए साथियों देखिए ये कह रहा है पानी पी, सॉरी देखिए साथियों, देखिए साथियों जो हम ट्रिक बता रहे थे वो इस प्रकार है। देखिए क्षमा चाहते हैं साथियों आपसे। तो ये है पानी पी, क्या है साथियों? पानी पी, पानी पी, खाना खा और चल घर। तो साथियों पानीपत का, खानवा का, चंद घाघरा, चंदेरी का और घाघरा का युद्ध। तो साथियों पानी पी खाना खा चल घर, तो पानीपत, खानवा, चंदेरी और घाघरा का युद्ध इनके बीच लड़ा गया था साथियों। देखिए आगे इसमें हम युद्धों का विवरण दे रखा है। 21 अप्रैल पंद्रह छब्बीस को बाबर व इब्राहिम लोदी के मध्य पानीपत का युद्ध हुआ था साथियों। इसमें इब्राहिम लोदी ऑन स्पॉट मारे गए थे। ये युद्ध स्थल में मरने वाला पहला शासक माना जाता साथियों। देखिए अगला युद्ध है सोलह फरवरी पंद्रह सत्ताईस को राणा सांगा और खान इसके बीच हुआ था। ये बयाना के युद्ध साथियों, इसमें राणा सांगा की विजय हुई थी। अगला युद्ध साथियों कि सत्रह मार्च पंद्रह सत्ताईस को बाबर व राणा सांगा के मध्य खानवा का युद्ध लड़ा गया साथियों, इसमें बाबर की विजय हुई थी। देख लेना साथियों, पंद्रह सौ अट्ठाईस को बाबर व मेदिन राय, बाबर व मेदिन राय का जो युद्ध हुआ था ये चंदेरी में हुआ था साथियों, और चंदेरी के युद्ध में बाबर को विजय प्राप्त हुई थी साथियों। छः मई पंद्रह सौ उनतीस को महमूद लोदी व नुसरत खां की संयुक्त सेना को बाबर ने घाघरा के युद्ध में पराजित किया था साथियों। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना साथियों। हम आपके कमेंट का इंतजार करेंगे साथियों। इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर देना साथियों। Thank you. हम हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ साथियों। इसमें हम क्षमा चाहते हैं।